आज हम बनाएंगे ब्रेट से समूसे जो कि बनाना बहुत आसान है और या खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी होता है या नॉर्मल समूसे से ज्यादा ही खाने में टेस्टी लगता है तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक करना ना बूलिएगा और ऐसी मेरे सिंपल एंड ड्रीस देस्टी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक ज़रूर प्रेस कीजिएगा तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं ब्रेट से समूसे बनाना समूसा बनाने के लिए सबसे पहले हम उसकी स्टुपिंग बना लेते हैं मसाला यहां पर हम लिए है एक चमठ जीरा और उसमें डालेंगे एक मेथि डाना साथी इसमें डालेंगे एक चमठ सौफ ओर इस भी कंशल का सब्भूम लेंगे और यह दिखी यहाँ पर इस तर कलर चेंज हो गया है यह अच्छे तरीके से भून चुका है हम फ्लेम आफ कर देंगे और इसे दरदरा कूट लेंगे यहाँ पर हमने एक पैन लिया है और पैन में दो टेवल इस्पून ओयल डाल कर इसे अच्छे से गरम कर लिए है और अब इसमें डालेंगे कुटे हुए मसाले और सात ही इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्श और अब इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज और इन सबी को हम अच्छे परीके से मिक्स कर लेंगे और प्याज के हलगे से सॉप्ट होने तक से पकाएंगे यह देखिए यहाँ पर प्याज थोड़े से सॉक्त हो चुकी है और अब हम इसमें डालेंगी हाफ टी स्पून हल्दी पॉडर वन फूर्थ टी स्पून गरम मसाला हाफ टी स्पून रेडी मिट्श पॉडर और इस अभी को अच्छे जे मिक्स कर लेंगी अब हम इसमें डालेंगे एक कप उबले हुए मटर और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगी और साथ ही यहाँ पर हम दिये हैं चार से पाच उबले हुए आलू हमने आलू को छोटी-छोटी टुकडों में मैस कर लिया है हमें इसे बहुत जादा बारीक में असने करना है हमें इसे मसालों के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और अलू को बहुत जादा छोटा नहीं तोड़ना है थोड़ा सा बड़ा ही रखना है और हम इसे इसे तरीके से मिक्स कर लेंगी चार-पांच मिनिट तक भून लेंगे इससे हमारी मसाली खाने में बहुत जाला टेस्टी लगेंगे और यहां पर हमने चार मिनिट तक आलू को अच्छे से भून लिया है और अब इसमें डालेंगे एक चम्मच शाट मसाला और एक चम्मच डालेंगे आमचुर पाउडर यहां पर हम लिये हैं आधा चम्मच कुटी वी काली मिर्ष इसे भी इसमें डालेंगे इससे इस्टफिंग का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इन सभी को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे तेस्ट के कॉर्डिंग नमप और हम इन सभी मसालो को डालने के वाद इसे दो मिनित तक और गूल लेंगे और यहाँ पर हमने इस्टफिंग को दो मिनित और अच्छे से बूल लिया है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा देखने में लग रहा है और यह अच्छे तरीके से पक चुका है हम यहाँ पर फ्लेम आफ कर देंगे और इस्टफिंग को अच्छे तरीके से ठंडा कर लिए और यहाँ पर हमने इस्टफिंग को अच्छे से ठंडा कर लिया है तो चलिए अब हम ब्रेट समोसा बनाना स्टार्ट करते हैं ब्रेट समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हमने आ लिया एक ब्रेट और हम इसके साइड से कट कर लेंगे ब्रेट को कट करने के बाद हम झाल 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 झाल